दोस्तों आप सभी का स्वागत है टेक एकरार चेनल पे इस वीडियों आपको बताएंगे इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में आपका एकाउंट है और आपके इमेल आइडी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में आपने अपडेट करवाया है और आपके इमेल आइडी पर जो भी है आपका mini statement आपको quarterly monthly जो भी है आपके पास send किया जाता है आपके email ID पर तो दोस्तों आपका email ID पर जो भी आपको मिलता है अपना mail मिलता है आपको जो भी आपका PDF file password उसमें मांगता है कि आपने यहापर एक file होता है उसको open करेंगे तो जैसे open करते हैं तो आपके सामन वीडियो को सुरू करते हैं अबस्वराइब करें टेक तरार चैनल को और बेल आइकन को हीट करें आल पर क्लिक कर दें और वीडियो को लाइक कर दें तो दोस्तों आपका जो भी email ID होगा आपके mobile पर आपको जाना होगा तो अपने जो भी email ID उसमें जाना होगा आपको और यहां पर जो भी आपके पास mail आया होगा यहां पर आपको देखना होगा तो हम यहां पर जाएंगे और अपना जो भी mail है यहां पर देखेंगे तो हमारे पास यहां पर देख सकते हैं कि India Post Payment Bank के तरफ से हमारे पास एक mail आया हुआ है तो आपको यहां पर हम दिखा दें कि आप देख सकते हैं इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के तरब से ऐसे कुछ इमेल आता है और आपका जो एकाउंट होता है इकाउंट का जो है तिनकों का आप दिखाता है तो आपको क्या करना होगा इस पर किलिक करना होगा फिरेंड जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर कुछ अलग इंटरफेस आजाएंगे अब यहाँ पर देख सकते हैं जो भी आपके सामने यहाँ पर बताया जाता है देख सकते हैं आपको यहाँ पर जो भी टर्मन कंडिशन है आपका यहाँ पीड़ड करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर देख सकते है कि आपको चार अच्छर का नाम होता है इस नाम का जो लेटर होता है चार अच्छर होना चाईए और आपका डेट ऑवर्थ जो होना है उसका पासवर्ड होता है तो आपको यहाँ पर slide उपर करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको एक PDF फाइल आज चुका है इस पर आपको click करना होगा download वाले पर तो जैसे यहां पर download वाले पर click करेंगे तो यह PDF file download हो चुका है आप यहां पर बोल रहा है कि आपका जो भी है अपना password यहां पर डालने को बोला है यहां please enter password तो क्या करना होगा आपको password में क्या डालना होगा आप यहां पर देख सकते हैं कि जो हमारा आपका भी कोई भी नाम आपका होगा अब अपना नाम यह अपना डाल देजिएगा चार अच्छर का जो भी आपने यहां पर enter कीजिएगा तो हमारा जो नाम है आप enter कर देंगे आप जो मन्त है यहां पर करेंगे के मन्त तारिक है सब कुछ यहां पर ले लेंगे आप लास्ट जो है ताय आपका 1995 है तो आपको bugs95 लिखना है 1989 है तो 1989 लिखना है यह नहीं की आपको 1989 पूरा नहीं लिखना होगा बस 1989 है तो 89 लिखना होगा तो हमने princess lich लिख देंगे आप यहां पर देख सकते हैं friend की okay आपको click करना होगा तो आपकी सामने यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जो भी है यहाँ पर account से related जो भी है आपको यहाँ पर सब कुछ आपको यहाँ पर मिल जाएगा और आपका जो भी यहाँ पर यहाँ पर MRC Code जो भी हैं आप यहां पर सब कुछ यहां पर प्राप्त कर पाएंगे तो आपको यहां पर दिखाई दे रहा होगा Account Number यहां पर देख सकते हैं कि आपको Customer ID यहां पर सब कूछ आपको यहां पर दिखाई डेदेगा तो ऐसे ही अपना इंडिया पोस्ट पेमिंट बैंक का मेनी स्टेटमेंट आता है तो आप ओपेन कर पाएंगे इजिली तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेर, सब्स्राइब जुरूर कीजेगा और इमेल आईडी कैसे अपडेट करते हैं और चें झाली करते हैं तो जिससारा वीडियो यह जिस फीसारा आता है थाहाँ है तो आपको वीडियो आता हैं तो आता है कर दो आता हैं तो आता हैं उल गया है।